व्यूअर्स, ये हमारा कैंप का एंट्री पॉइंट है। सामने से जैसे ही हम इंटर होते हैं तो ये लेडीज़ का जो है कैंप है और उसके साथ जो है यहाँ पे ये गोल्फ कार्ट पार्किंग है। ये सामने जो बड़ी आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है ये है मेस हॉल। अब इसमें तीन कैटेगरीज हैं मेस हॉल में, labour, senior, labour plus junior एक साथ, सीनियर एक साथ, फिर अरेबिक। ये हमारा ऑफिस था, हमारा एचआर ऑफिस, हमारा मैनेजमेंट ऑफिस, सब कुछ हमारा प्रोसेस सारा यहीं पे होता है। वो सामने हमारा वो गाड़ियों के बैक साइड पे जहाँ पे मैं भी गया था वो ट्रांसपोर्टेशन ऑफिस है हमारा। ये सारे इस तरफ कैबिन बने हुए हैं। अभी इस तरफ चलते हैं। ये मस्जिद है व्यूअर्स, यहाँ पे मस्जिद है। ये हमारा रहा मेस हॉल लेबर और जूनियर के लिए। और उसके साथ जो है यहाँ पर ये मस्जिद है। उसके बाद जो है ये हमारा सीनियर मेस हॉल, मेरा खाना यहीं पे था। और उसके बाद ये सामने लॉन्ड्री है, ये मस्जिद के सामने लॉन्ड्री है। तो अभी हम इधर चलते हैं। ये है अरेबिक मेस हॉल, ये लब-, अर-, अरेबिक के लिए था, सऊदी और लबनानीज। यहाँ पे ये क्लिनिक है, यहाँ पर एक ही बार जाना हुआ है मेरा। और उसके बाद जो है जैसे यहाँ पे सारे सीनियर रूम्स हैं, ये सारे रूम बने हुए हैं, सीनियर रूम बने हुए हैं, ये सारे सीनियर रूम बने हुए हैं। ये क्लिनिक है, ये इमरजेंसी के लिए एक एम्बुलेंस यहाँ पे अवेलेबल होती है। ये सामने प्ले ग्राउंड है, ये भी सारे सीनियर रूम है। तो अभी हम चलते हैं कैंप बॉस के ऑफिस में, क्योंकि यहाँ से चेकआउट करना है हमें। बॉस से अपना चेकआउट करने के बाद अभी जो हम रूम पे जा रहे हैं, इंस्पेक्शन करनी है। ये कैंप बॉस का ऑफिस था और उसके साथ जो है ये लॉन्ड्री है और उसके साथ ही ये जिम है। जी नहीं नहीं, फिर क्यों आना है?
फिर आना है क्या?
<laughs> फिर आना होता तो जाते क्यों। ये सारे रूम बने हुए इस तरफ। ये जिम था, यहाँ पे मैंने काफ़ी टाइम जिम किया लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। और उसके साथ फिर ये इस तरफ रूम बने हुए हैं। ये इस तरफ सारे लेबर रूम हैं, ये पूरे लेबर रूम है इस तरफ। ये जूनियर रूम है इस तरफ। यहाँ पे चार कैटेगरीज है रूम्स की, सीनियर, लेबर, जूनियर, सीनियर और क्या नाम है अपना मैनेजर। ये जूनियर रूम है, टू इन दो लोगों का अकोमोडेशन है इसमें। ये सारे लेबर रूम जूनियर रूम है, ये सारे जूनियर रूम है। ये मेरा रूम था। वैसे ये समीर भाई हैं और इन्होंने मुझे फर्स्ट डे पे अपना रूम इन्होंने ही दिखाया था और आज मैं चेकआउट कर रहा हूँ तो ये सारा रूम अपना चेक कर रहे हैं, इंस्पेक्शन वगैरह कर रहे हैं ये। तो बस क्योंकि मैं सुबह सवेरे निकल जाऊंगा तो फिर इन लोगों का आना मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए मैंने रूम का चेकआउट का जो प्रोसेस था वो मैंने भी कर दिया। बाकी ये देखिए मेरा सामान है, ये मेरी पैकिंग जो है वो रेडी हो चुकी है। समीर भाई सब सही है? फ्रिज तो अभी आया था, रेहान अभी लेकर आया था, दो महीने हुए। बस ये हमारे जूनियर रूम हो गए। अब हम आगे चलते हैं थोड़ा सा, मैं आप लोगों को एक राउंड ट्रिप करवा देता हूँ, क्योंकि जो भी बंदा इधर जॉब जिसको मिलेगी वो वीडियो देखेगा तो उसको एक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी पूरी। ये हम जैसे ही जिम से आगे चलते हैं तो ये अपना ग्राउंड आ गया, ठीक है। और उसके साथ ही ये लेबर रूम है इस तरफ, ये ग्राउंड आ गया, ये सीनियर रूम हो गए और फिर ये इस तरफ लेबर रूम आ गए। ये सारे लेबर रूम है इस तरफ। और सामने द लाइन प्रोजेक्ट जो है वो बन रहा है neom वाला, बहुत ज़ोर शोर से काम चल रहा है यहाँ पे, neom बन रहा है भाई लाइन प्रोजेक्ट। हमने भी दो साल अपना हिस्सा डाला इसमें। और ये देखिए ये एल्स लिखा हुआ है लेबर रूम। ये इधर दिन इधर दिन रात काम चलता है, चौबीस घंटे इधर काम चलता है। ये सारे लेबर रूम है। ये एक नया कैबिन डाला हुआ है इन्होंने। ये नए कैबिन का काम हो रहा है। और ये गोल्फ कार्ट करिए। ये हमारा पूरा जो है पावर हाउस है यहाँ पे, समझे नहीं पावर हाउस नहीं, वाटर हाउस। पूरी कैंप को जो पानी सप्लाई होता है वो इस तरफ से होता है, यहीं से होता है पूरी कैंप को। फिर ये इस तरफ लेबर रूम आ गए। फिर ये यहाँ पे स्टोर वगैरह हो गया।
हाँ सलीम। <laughs> भाई जा रहा हूँ तो वीडियो लेके जाओ ना। बस ये स्टोर हो गया एलएसडी का। हाँ? हाँ एग्जिट। ये सामने मेरा रूम है जी। हाँ। ये यहाँ पे स्टोर है, उस तरफ काम ही काम चल रहा है। ये रहा अपना, ये जूनियर रूम रहा, फिर आगे आता है लेबर रूम। ये देखिए इस तरफ स्टोर स्टोर है, ये कंटेनर जो है स्टोर के पड़े हुए हैं। ये देखिए लेबर रूम है सारे। यहाँ पे एक रूम में चार चार छः छः लोग रहते हैं। ये लेबर रूम का जो वॉशरूम है, अंदर ये कॉमन वॉशरूम है अंदर। ये हमारे ड्राइवर्स का रूम है। ये देखें, ये लेबर रूम की हालत है यहाँ पे। अभी हम चलते हैं इधर अपने दोस्त के पास। ये इस तरफ फिर जूनियर रूम, इस तरफ जूनियर रूम हो गया, इस तरफ से लेबर रूम हो गए। हम अभी इधर चलते हैं लेबर रूम में। ये देखिए लिखा हुआ है एल ट्वेंटी वन। यहाँ पर जो है आ, मैंने आपको जूनियर रूम भी दिखाया, अब ये लेबर रूम है। लेबर रूम में आप देखें चार लोगों का जो है बेड होता है। यहाँ पे ऊपर एक बंदा, दूसरा यहाँ पे, फिर उसके साथ जो है टेबल दी गई है, फिर यहाँ पे एक बंदा, फिर यहाँ पे एक बंदा। अब इन लोगों को यहाँ पर शेल्फ दिया हुआ है, फिर इस तरफ भी शेल्फ दिया हुआ है और उसके साथ जो है अटैच वॉशरूम दी हुई है। तो ये यहाँ का लिविंग स्टाइल होता है हमारा। कैटेगरीज डिफरेंट है, एक रूम में एक बंदा भी है, फिर दो बंदे हैं, कहीं चार हैं, कहीं छः हैं। तो ये आज का है।